दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Speak Jee News पर। नन्ही गुंजन को आसमान में उड़ते प्लेन बहुत एक्साइट करते हैं। जब वो अपने भाई से कहती है कि वो बड़े होकर पायलट बनेगी तो उसका भाई मजाक उड़ाते हुए उसे एयर होस्टेस बनने के लिए कहता है, क्योंकि लड़कियां पायलट थोड़े बनती हैं। ये सुनकर उनके पिता कहते हैं कि प्लेन चाहे लड़का उड़ाए या लड़की, दोनों को कहा पायलट ही जाता है। तो बात यहीं खत्म नहीं होती। गुंजन जो बनना चाहती है वो बन सकती है, लेकिन असल दुनिया की अपनी चुनौतियां होती हैं। ये फिल्म 1999 कारगिल युद्ध क्षेत्र में उड़ान भरने वाली भारत की पहली महिला एयरफोर्स ऑफिसर गुंजन सक्सेना की जिंदगी पर आधारित है। फ्लाइट लेफ्टिनेंट श्री विद्या राजन के साथ उन्हें युद्ध के दौरान कैजुअल्टी इवैक्यूएशन का काम सौंपा गया था। सक्सेना शौर्य चक्र पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला भी हैं। कहानी अपने आप में काफी प्रेरणादायक है, इसलिए ये चुनौती हमेशा बनी रहती है कि बड़े पर्दे पर यह कहानी कैसे उभर कर आएगी। फिल्म को लिखने और डायरेक्ट करने वाले नए नए शरण शर्मा ने इस कहानी को बड़ी बखूबी से बयां किया है। असल गुंजन सक्सेना केवल 24 साल की थी जब वो देश की पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी। जाह्नवी भी फिल्म में यंग और उम्मीदों से भरी हुई दिखती हैं। पुरुषों के दबदबे वाले क्षेत्र में अपनी चुनौतियों को पार करती लड़की के रोल में जाह्नवी ने सच्चाई दिखाई है। महिलाओं के लिए टॉयलेट या चेंजिंग रूम का न होना, संगठन में उनके साथ होने वाला भेदभाव ऑडियंस को गुंजन की परेशानी से रूबरू कराता है कि उन्हें एकेडमी में मुश्किलों का सामना करना पड़ा। हालांकि ये फिल्म गुंजन के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन फिल्म में सबसे यादगार सीन उनके परिवार के साथ हैं। ये फिल्म उतनी ही पंकज त्रिपाठी के इर्द गिर्द है, जो हमेशा अपनी बेटी के सपनों को सपोर्ट करते हैं। फिल्म की सबसे प्रभावी लाइंस पंकज त्रिपाठी ने अपने ट्रेडमार्क स्टाइल में बोली है। पिता बेटी के ऑडियंस की आंखों को नम कर देने के लिए काफी है। फिल्म की सपोर्टिंग कास्ट भी उतनी ही असरदार है। ओवर प्रोटेक्टिव भाई के रोल में अंगद बेदी, यूनिट में गुंजन को शामिल किए जाने का विरोध करने वाले फ्लाइट कमांडर के रोल में विनीत कुमार सिंह, कमांडिंग ऑफिसर के रोल में मानव विज, हर कोई अपने रोल में एकदम फिट बैठता है। एसएसबी अफसर के रोल में मनीष वर्मा और गुंजन की मां के रोल में आयशा रजा मिश्रा को भी भूला नहीं जा सकता है। फिल्म में कारगिल की लड़ाई के सीन ज्यादा नहीं है। फिल्म जहां निखर कर सामने आती है वो है इसके भावुक सीन। बैकग्राउंड स्कोर भी अच्छा है और फिल्म के मूड के साथ बैठता है। अच्छी तरह से बयां की गई गुंजन सक्सेना की ये कहानी हमारे दिल में घर बना लेती है। दोस्तों, हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।